Namskar doston, स्वागत है आपका Hindi Defense Update पे। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, भारतीय नौसेना ने एक बहुत अच्छा कदम उठाया है जिससे कि चीन की जो अर्थव्यवस्था है भारत उसकी कमर तोड़ सकता है। और बात करें आज की तारीख में चीन की जो एक मतलब कि शक्ति है तो उसके पास केवल एक ही पावर है, उसकी इकोनॉमी। उसकी मिलिट्री केवल संख्या में ज़्यादा है दुनिया, ना ही उसके पास किसी भी तरह का युद्ध का एक्सपीरियंस है, ना ही वे युद्ध लड़ने में सक्षम है। तो दोस्तों लेह लद्दाख में भारत और चीन के बीच जो सीमा विवाद हुआ है और उसमें तनाव इतना चरम पर आ गया है, तो ऐसे में भारत की जो नौसेना है उसने भी चीन के खिलाफ एक्शन में आते हुए एक बहुत अच्छा कदम उठाया है। तो ऐसे में भारतीय नौसेना ने एक स्मार्टली मूव चला है कि अब चीन को काउंटर करने के लिए अब वो सबमरीन्स का जो स्ट्रेट ऑफ मलक्का के पास ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करेगी। अब भारतीय नौसेना अंडमान निकोबार पर अपनी उपस्थिति को बढ़ाएगी और साथ ही स्ट्रेट ऑफ मलक्का के पास जो गश्त है वहां पर ज़्यादा से ज़्यादा गश्त करने की कोशिश करेगी, क्योंकि चीन लगातार हिंद महासागर में घुसपैठ करता आ रहा है। वो कहाँ से? स्ट्रेट ऑफ मलक्का के पास से घुसपैठ करता है। साथ ही वो अपनी जो नौसैनिक शक्ति है उसको भी तेज़ी से बढ़ा रहा है। तो स्ट्रेट ऑफ मलक्का पर अपनी स्थिति को मजबूत करना चाहता है जो चीन है, क्योंकि चीन का लगभग सारा व्यापार और तेल का आयात इसी क्षेत्र से होता है। ये केवल ढाई से तीन किलोमीटर संकरा मार्ग है जिसे भारतीय नौसेना भविष्य में युद्ध के समय आसानी से ब्लॉक कर सकती है। तो ऐसे में चीन 2030 तक 110 परमाणु पनडुब्बियों को अपने बेड़े में शामिल करना चाहता है और वहीं पाकिस्तानी नेवी को भी चीन तरह तरह के सबमरीन्स दे रहा है। तो ऐसे में भारतीय नौसेना के लिए चुनौती जो है वो बढ़ जाती है। तो भारत को भी अपनी नौसैनिक शक्ति में तेज़ी से इजाफा करना पड़ेगा, ये तो जाहिर सी बात है। साथ ही भारत को ज़्यादा से ज़्यादा अपने बेड़े में परमाणु संपन्न पनडुब्बियाँ और अपने जो आईएनएस विक्रांत एयरक्राफ्ट कैरियर है उसको जल्द से जल्द बिना डिले के शामिल करना होगा, तभी नौसेना बिना हथियारों की नौसेना चीन को काउंटर नहीं कर सकती है। तो अभी के लिए तो भारतीय नौसेना ने ये एक अच्छा कदम उठाया है कि अगर भारत चीन का तनाव और बढ़ता है तो भारतीय नौसेना जो स्ट्रेट ऑफ मलक्का को बंद करके चीन की अर्थव्यवस्था की कमर तोड़ सकती है। और साथ ही चीन भारत के सामने झुकने को मजबूर हो जाएगा, क्योंकि उसके पास कुछ ऑप्शन ही नहीं बचेगा, क्योंकि उसकी पूरी अर्थव्यवस्था इसी मार्ग से और तेल के ऊपर से टिकी है। अगर भारत यही बंद कर देगा तो चीन कहाँ जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत।